अगर आप आज की वीडियो को पूरा नहीं देखते हो तो आपको ये वाली आउटफिट फ्री में नहीं मिलेगी परमानेंट। साफ साफ पहले ही आपको बता देता हूँ क्यों नहीं मिलेगी, क्योंकि आपके बयालीस सौ पॉइंट हो ही नहीं पाएंगे अगर आप आज इस वाली वीडियो को मिस करते हो। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ वो आपको मैं प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। सबसे पहले आप यहाँ पर देखोगे डेली कलेक्शन में आप देखोगे तो काफ़ी सारे मुझे मिशन मिले थे जो कि मैंने कंप्लीट कर लिए। और यहाँ पर टोटल मेरे पास कॉइन कितने अभी तक मैंने कलेक्ट किए हैं ये वाले, यहाँ पर आप देखोगे 187। तो अब यहाँ पर आपको डेली के अगर 200 पॉइंट भी आप कलेक्ट करते हो तो ये जो इवेंट है वो एक महीने तक चलने वाला है। मतलब कि 19 तारीख को ये इवेंट आया है और 18 तारीख तक चलने वाला है, पूरा पूरा एक महीना। तो अगर आप 200 कॉइन डेली के ये वाले कलेक्ट करते हो तो 6000 पॉइंट होते हैं, ठीक है। बट 200 पॉइंट अगर आप नहीं कलेक्ट करते हो, अगर आप 100 पॉइंट ही डेली के कलेक्ट करते हो तो आपको कितने पॉइंट मिलेंगे एक महीने के? 3000 पॉइंट। मतलब आप इस वाले इवेंट को कंप्लीट ही नहीं कर पाओगे। कैसे नहीं कर पाओगे, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ वो आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले मैं चलता हूँ, आपको मैं कल का प्रूफ दिखाता हूँ। मैं इस इवेंट को समझ रहा था ताकि मैं एक दिन लेट वीडियो डालूं बट आपको सही तरीके से बता दूं। तो ये कल का स्क्रीनशॉट है जब मुझे कल मिशन मिला था। अब इस मिशन के ऊपर आपको एक टाइमर दिख रहा होगा, जिस टाइमर पे आपको सिर्फ एक घंटे का टाइमर मिलता है, जहां पर आपको 100 पॉइंट मिलते हैं। 100 ये वाले क्रिस्टल कह सकते हैं या फिर बॉल कह सकते हैं, जो भी ये मिलता है, ठीक है ना। तो ये 100 मिलते हैं। अब मेरे पास टोटल है 87 थे ना, 187। तो यहाँ पर दिखा देता हूँ मैं आपको एक बार। तो यहाँ पर आप देखोगे 187 है। मैंने आज कुछ भी कलेक्ट नहीं किया, ये सिर्फ आपको प्रूफ दिखाने के लिए 187, मतलब कि कल मैंने 100 पॉइंट तो मुझे यहाँ से मिल गए थे, देखो मैंने कलेक्ट कर लिए थे 100, ठीक है। उसके अलावा एजी करेंसी और सिल्वर फ्रैगमेंट मिले वो अलग, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने 100 कलेक्ट कर लिए कल, ठीक है। 100 कलेक्ट करने के बाद उसके बाद मुझे मिला ये वाला मिशन, जिसमें मैंने यहाँ से 87 कलेक्ट किए और मेरे पास टोटल हो गए, ये देखो 100 मैंने कलेक्ट किए थे तो 100 थे, जब मैंने ये कलेक्ट कर लिए सारे के सारे तो मेरे हो गए 87, 187। तो कल मैंने 187 कलेक्ट किए। आज भी मुझे मिशन आया था ये वाला, जो डेली मिशन है ना, जिसमें 100 पॉइंट सीधा सीधा मिलते हैं, ये वाला मिशन मुझे आज भी आया था। बट मैंने आज सिर्फ वीडियो बनाने के लिए ये कलेक्ट नहीं किया। मैंने सोचा कि ये जो एक घंटे का टाइमर चलता है, देखो अभी 48 मिनट हो गया ना, यहाँ पर देखो इस वाले स्क्रीनशॉट में आप 59 देखोगे, और मैंने 10 ही मिनट में ये कंप्लीट कर लिया था। तो अब मैंने कलेक्ट नहीं किया तो ये गायब हो गया। अब 100 पॉइंट सीधा सीधा लॉस, मतलब कि ये जो एक घंटे का टाइमर चलता है, अगर आपने इसका जो इवेंट कंप्लीट करने के बाद कलेक्ट भी नहीं किया ना तो 100 पॉइंट का लॉस हो रहा है। अब ये डेली के आपको 200 पॉइंट दे रहे हैं, 200 में से अगर आपने ये एक घंटे वाला मिशन कलेक्ट ही नहीं किया तो आपको सिर्फ 3000 पॉइंट मिलेंगे महीने के एंड में। और ये वाली आउटफिट है 4200 पॉइंट पे, तो ये वाली आउटफिट आपको मिलेगी ही नहीं। अब आपको करना क्या वो आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले तो जब आपका मिशन कंप्लीट हो सीधा आपको कलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर आप देखोगे पहला मैंने कलेक्ट किया। अब यहाँ पर आप देखोगे एक जो मिशन है ना उसको आप 10 बार भी कंप्लीट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है रिवॉर्ड आपके रिजल्ट के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। अब आप कैसा खेलते हो, किस तरीके से खेलते हो, उस पर डिपेंड करता है।
अब यहाँ पर व्हीकल चलानी थी 2000 मीटर, टोटल 10000 मीटर चलानी थी, 10000 मीटर मैं चला चुका हूँ, तो मेरे पांचों के पांच कंप्लीट हो गए, दो दो पॉइंट मिल गए। उसके बाद आप देखोगे तो यहाँ पर स्प्रिंट करना था, तो ये भी मैं 5 बार कर चुका हूँ, ये भी मुझे मिल गया। उसके बाद यहाँ पर देखोगे 150 डैमेज, तो ये भी मैंने कलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पर जो 1 घंटे वाला मिशन है वो मुझे मिला, बट मैंने कलेक्ट नहीं किया, सिर्फ वीडियो बनाने के लिए मैंने कलेक्ट नहीं किया, अब वो चला गया। मतलब 1 घंटे के अंदर आपने कलेक्ट नहीं किया तो वो 100 पॉइंट आपके लॉस में गए। तो इसीलिए ये वाली वीडियो बना रहा हूँ। अगर आप PUBG को ऑन करते हो या फिर BGMI को ऑन करते हो डेली, ठीक है, जब आपको ये वाला मिशन मिल गया 1 घंटे वाला, तो आपको करना ही पड़ेगा, उसी टाइम करना पड़ेगा। ये नहीं कि आपने सोचा कि अभी मिशन मिला है तो मैं शाम को कंप्लीट कर लूंगा, रात को कंप्लीट कर लूंगा। उसी टाइम मिशन कंप्लीट करके उसी टाइम कलेक्ट भी करना पड़ेगा, नहीं तो 1 घंटे का जो टाइमर चलता है उसके बाद आप कलेक्ट ही नहीं कर पाओगे और आपके 4200 पॉइंट हो ही नहीं पाएंगे। तो आशा करता हूं आपको समझ में आ गया होगा आपको ये वाली आउटफिट कैसे परमानेंट मिलेगी। मैं तो ये ले लूंगा, बट मैंने आपको समझाने के लिए आज कलेक्ट नहीं किया और मेरा 100 पॉइंट का लॉस हुआ, बट कोई बात नहीं, वो रिकवर हो जाएगा। अब एक चीज़ और आपको मैं बता दूं, जैसे यहाँ पर मैं सीजन वाले ऑप्शन पे चलता हूँ एंड यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको अपनी रैंकिंग दिखा देता हूँ। सोलो में मैं पुश कर रहा हूँ, ज़्यादा नहीं खेल रहा हूँ, अभी मैंने कम ही खेला है, अभी मेरी 700 के आसपास रैंकिंग चल रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरी केडी भी 7 के आसपास चल रही है। तो अच्छे खासे मैच जा रहे हैं। बाकी मैं धीरे धीरे ही पुश करूंगा, एकदम से पुश करने वाला बंदा नहीं हूं मैं। बट यहाँ पर जो रिवॉर्ड मिल रहा था, जैसा कि मैंने आपको बताया था, अगर आप डायमंड में पहुंचते हो C one S one, C one S two, C one S three तीनों में, तो आपको ये वाली क्रेट मिलेगी जो कि मुझे मिल चुकी है। मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको बाल मिल रहे थे जो कि मैंने पहले ही आपको बताया था, तो इसे मैं पहन भी लेता हूँ साथ ही साथ में। तो यहाँ पर फ्री में मुझे बाल मिल गए हैं जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था, देख सकते हैं ये बाल। एंड एक बार मैं फेस पे से ये हटा देता हूँ, तो यहाँ पर देखोगे तो बाल ठीक है, इतने बुरे नहीं है, बट एना के ऊपर कैसे लगते हैं वो देखते हैं हम। रुको, करेक्टर चेंज करते हैं, एना पहनते हैं। तो एना तो झल्ली लग रही है भाई साहब, ये क्या लग रही है? ओ भाई ठीक है, लुक बिल्कुल ही चेंज हो गया। सारा पे देखे कैसी लगती है, तो सारा भाभी ये रही हमारी, तो ओके करता हूँ। तो सारा भाभी पे आई नहीं है कपड़े, चलो ठीक है ये रही। ओह भाई सारा भी अच्छी लग रही है, ये बाल अच्छे हैं, मतलब लेजेंडरी दिए हैं तो अच्छे बाल हैं, ये नहीं कि फुद्दू से बाल दे दिए इन्होंने, ठीक बाल है। और एक चीज़ आपको मैंने बतानी थी, अब जैसे कि मुझे यहाँ पर डायमंड वाली क्रेट मिली है, वैसे ही जैसे ही मैं क्राउन पे पहुंचूंगा मुझे क्राउन वाली क्रेट भी मिल जाएगी एंड एस पे पहुंचते ही ओवरबोर्ड भी मिल जाएगा। पहले सबको ये कंफ्यूजन थी कि सीजन के एंड में मिलेगा, सीजन खत्म होने के एंड में, बट नहीं, सीजन खत्म होने के एंड में नहीं मिलेगा। जैसे ही आप पहुंच जाओगे इसी सीजन में, जिस दिन पहुंचोगे उसी दिन मिल जाएगा। तो ये कलेक्ट कर लेना। एंड उसके अलावा क्या बताने वाला था मैं, हाँ यहाँ पर आप में से काफ़ी सारे बंदे मुझे बोल रहे थे कि ये वॉइस के ऊपर वीडियो बनाओ, तो ये वॉइस आपको मिलेगी कैसे। एंड ये वाला फ्री में टाइटल मिल रहा है भाई, परमानेंट टाइटल है जहां तक मुझे लग रहा है। और ये टाइटल आपको फ्री में मिलेगा कैसे, आज की वीडियो में मैं बता देता हूं आपको। इसके ऊपर मुझे एक प्रॉपर वीडियो बनानी पड़ेगी, एक पूरा गेम खेलना पड़ेगा। तो क्या कहते हो आज वाली वीडियो में बताऊं वीडियो, क्योंकि 15-20 मिनट की बन जाएगी तो काफ़ी सारे बंदे मुझे बोलेंगे कि भाई वीडियो इतनी बड़ी बना देता है।
तो जहां तक मुझे पता है इस वाले इवेंट को कैसे कंप्लीट करना है वो आपको मैं बता देता हूँ। इसकी एक सीक्रेट लोकेशन होती है, चलो यार आज वाली वीडियो में ही कवर कर देते हैं। तो सबसे पहले इनका नाम पढ़ लो आप। पहले नंबर पे जो आपको बंदा दिख रहा है इसका नाम है जेस, एंड दूसरे नंबर पे जो लड़की दिख रही है उसका नाम है वी, एंड तीसरे नंबर पे जो आपको लड़की दिख रही है उसका नाम है जिंक्स। अब इन तीनों को आपको ढूंढना है एंड उनके साथ बात करनी है। लेवल वन आपका कंप्लीट होगा जब आप एक बार बात करोगे, एंड लेवल टू आपका तब कंप्लीट होगा जब आप तीन तीन बार बात करोगे, ठीक है। और दोनों तीनों के साथ सेम सेम है, वी के साथ भी तीन बार बात किया तो कंप्लीट हो जाएगा, इसके साथ भी तीन बार बात किया तो कंप्लीट हो जाएगा। अब इनकी लोकेशन क्या है वो आपको मैं बताता हूँ। एंड ये वाली लोकेशन में अभी तक गया नहीं हूँ जिंक्स से बात करने के लिए, तो इससे बात करने चलते हैं। एंड बाकी के तो मैंने कंप्लीट कर रखे हैं, फिर भी मैं आपको तीनों की लोकेशन बता दूंगा। एंड उसके बाद इसे कैसे कंप्लीट करना है, इसे यूज कैसे करना है, इसे परचेज करना पड़ता है, इसको कैसे कंप्लीट करना है, उसके बाद लास्ट वाले जो दो मिशन है वो कैसे कंप्लीट करने हैं वो भी आपको बताता हूँ, ठीक है। चलते हैं सबसे पहले मैच के अंदर, क्योंकि मैच के अंदर जाएंगे तभी इस वाले मिशन को कंप्लीट कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैं डुओ स्टार्ट करूंगा एंड रैंडम बंद कर देता हूँ, सिर्फ आपको दिखाना ही है। तो डुओ स्टार्ट करते हैं एंड आपको मैं बताता हूँ मैच के अंदर जाकर। एंड इस बात का ध्यान रखना कि आपको मिरर वर्ल्ड ही लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं स्टार्ट कर देता हूँ। मैच के अंदर आने के बाद आपको जो पहली लोकेशन दिखती है जिसपे पी लिखा हुआ है, गोल्डन कलर की दो लोकेशन आपको दिख रही होगी मैप में, एंड दो लोकेशन ऐसी है जिसपे टाइमर चल रहा है। तो टाइमर वाली को छोड़ो, सबसे पहले गोल्डन वाली जो लोकेशन आपको दिख रही है जिसपे पी लिखा हुआ है, जो पहली लोकेशन है, उस पर आपको जंप कर देना है। जंप करने के बाद वहां पर जाना है एंड वहां पर आपको एक करेक्टर मिल जाएगा जिससे आपको बात करनी है। अब कौन सा मिलता है वहां पर आपको जाके दिखाता हूँ, एंड हर बार आपको वही मिलेगा वहां पर, ठीक है। जेएस की बात कर रहा हूं मैं, तो सबसे पहले वहां चलते हैं, दिखाता हूं वो मिलता है या कोई और मिलता है। तो यहाँ पर लैंडिंग हमारी हो चुकी है, सामने खड़ा हुआ आपको दिख जाएगा जेएस। तो इसको आपको जाके सिर्फ यहाँ पर आपको क्या करना है, इसके साथ बात करने के लिए वहां पर जाके आपको एक नया ऑप्शन सा मिलेगा, तो वहां पर क्लिक करते आप बात कर लोगे एंड उसके बाद आप मर जाओगे फिर भी चलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर काफ़ी सारे बंदे कूदे थे, तो मेरा रिस्क था यहाँ पर बात करने का, फिर भी मैंने सोचा यहाँ पर टॉक पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने टॉक पे क्लिक किया एंड क्लिक करते ही मेरी बात हो गई, क्योंकि सिर्फ हमें क्लिक करना था, उसके बाद चाहे आप मर जाओ। अब यहाँ पर नीचे आते हैं एंड सबसे पहले हम यहाँ पर सुसाइड करेंगे एंड बाहर निकल के देखते हैं कि हमारा जो मिशन है वो कंप्लीट हुआ या नहीं हुआ। अब नीचे उतरते मुझे एक बग्गी मिल जाती है, तो मैं सोचता हूँ कि तेज भगा के कूद जाता हूँ एंड सुसाइड करते हैं एंड बाहर निकल के देखते हैं हमारा जो मिशन है वो कंप्लीट हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर से मैंने एग्जिट किया, एग्जिट करने के बाद चलते हैं लॉबी में एंड लॉबी में आने के बाद यहाँ पर सी वन एस थ्री पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पर एडवेंचर पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ मेमोरीज पे क्लिक करके यहाँ पर आप देख सकते हैं लेवल वन हमारा कंप्लीट हो चुका है। लेवल टू पे अगर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देखोगे तो लेवल टू पे एक काउंट हो गया, दो बार और हमें करना है एंड लेवल टू भी कंप्लीट हो जाएगा। मतलब एक बार बात की है मैंने सिर्फ अभी, एक बार बात करने पे फर्स्ट लेवल कंप्लीट हुआ है, तीन बार बात कर लूंगा जब उसके साथ जाके मैं, तो मेरा सेकंड लेवल भी कंप्लीट हो जाएगा। अब चलते हैं बाकी की दोनों की लोकेशन आपको दिखा देता हूं। तो मैंने मिशन करने के लिए मैच स्टार्ट किया था एंड मैच के अंदर आ जाता है मिस्टर साइबर स्क्वाड, और भाई ये मेरा ही दोस्त है, तो हम आपस में फिर बातचीत करते हैं थोड़ी सी, फिर मैं इसको बोलता हूँ कि भाई मैं तो मिशन करने आया हूँ तो खेल, क्योंकि ये बोल रहा था नीचे उतर के मिलते हैं एंड फाइट करते हैं। तो मैंने बोला नहीं भाई अभी हम क्या करते हैं ना, सबसे पहले हम मिशन कंप्लीट कर लेते हैं, बाद में हम फिर से फाइट वाइट कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लेन पे उसका नाम भी आपको दिख रहा होगा मिस्टर साइबर स्क्वाड, उसके ऊपर मेरा नाम आ गया क्योंकि इस बार उसने शायद आरपी खरीदी नहीं, ज़्यादा पैसे नहीं लगाए होंगे। तो यहाँ पर अब सबसे पहले करना क्या आपको, वो आपको मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले जो टाइमर वाली लोकेशन है ना वहाँ पर जाना है। तो सबसे पहले हम लैंड करते हैं एंड लैंड करने के बाद आगे बता दो क्या करना है। अब लैंड करने के बाद मैंने थोड़ी सी लूट वगैरह की ताकि कोई मार ना दे, है ना। उसके बाद मैं इस वाली लोकेशन पे आ जाता हूँ एंड ये वही टाइमर वाली लोकेशन है, ये आपको दो जगह पे दिखेगी एंड दोनों जगह पे आपको अलग अलग करैक्टर मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहली लोकेशन ये वाली, इस पे क्या लिखा हुआ है ध्यान से देखोगे तो इस पे ए लिखा हुआ है, ठीक है। जो ए लिखी हुई ये वाली लोकेशन है, जब आप इसके अंदर जाओगे तो यहाँ पर आपको कहाँ पर करैक्टर वो वाला मिलेगा वो आपको मैं दिखा देता हूँ। सबसे पहले ऊपर चलते हैं। अब ऊपर आने के बाद यहाँ पर मैं फाइट कर ही रहा था तभी यहाँ पर मुझे वो दिख जाती है जिंक्स। अब यहाँ पर कहाँ पर आपको दिखेगी, ये जो पार्क है ना पार्क, तो इस साइड पे आपको वो दिखेगी। सबसे पहले यहाँ पर बंदा था जिसके साथ मेरी फाइट हो जाती है, तो सबसे पहले मैंने सोचा इसको कंप्लीट करते हैं एंड उसके बाद इससे बात करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जिंक्स सामने से भाग रही है, तो सबसे पहले इसको मारते हैं। एंड ये जो है ना जिंक्स, ये बहुत तंग करेगी आपको, मतलब ये रुकती नहीं है। जब इसके पास जाके टॉक पे क्लिक करोगे ना ये बात करती नहीं है, तो इसके पीछे पीछे भागना पड़ता है। तो ये आपको मिलेगी ए पे, ठीक है, जो टाइमर वाली लोकेशन है जिसपे ए लिखा होता है वहां पर ये आपको मिल जाएगी। एंड इसे ढूंढना पड़ेगा आपको, अगर आप पहले आके ढूंढ लोगे तो पार्क में मिल जाएगी, या फिर आपको चारों तरफ घूम घूम के इसे ढूंढना पड़ेगा, ये कूद कूद के आगे पीछे चली जाती है। एंड जब आप इससे बात कर लोगे उसके बाद ही ये काउंट होगा। जब इस पर टॉक पे क्लिक करोगे ना, ये जब आपसे बात करेगी तभी ये काउंट होगा, तो इससे बात कर लेना, ठीक है। दूसरे की लोकेशन बता दी, अब चलते हैं तीसरे की लोकेशन पे। अब तीसरी लोकेशन है ये वाली, जहां पर टाइमर चलता है एंड छह मिनट का टाइमर चलता है शायद। एंड इस पे क्या लिखा हुआ है ध्यान से पढ़ लो। वैसे तो दो ही लोकेशन है, एक पे ए लिखा होता है, एक पे जेड लिखा होता है। तो जेड वाली लोकेशन पे अभी हम जा रहे हैं, यहाँ पर आपको वी मिलेगी, ठीक है। तो ये तीनों करेक्टर आपको कहाँ कहाँ पर मिलेंगे मैंने आपको बता दिया। सबसे पहले ऊपर चलते हैं एंड आपको दिखाता हूँ वी कहाँ पर आपको मिलेगी। अब ऊपर मैं आ चुका हूँ, थोड़ी सी आगे जाओगे ना आप तो यहाँ पर आपको खड़ी हुई मिल जाएगी ये एक कोने में। एंड यहाँ पर देखो ये भी बात कर रही है आके, तो इसको सबसे पहले निपटाते हैं एंड इसको निपटाने के बाद हम भी बात कर लेते हैं। तो बात करना सिंपल है, यहाँ पर टॉक के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो उसके साथ आप बातचीत कर सकते हो। तो यहाँ पर वैसे तो मैं वी के साथ तीन बार बात कर चुका हूँ, बट वीडियो में आपको दिखाना था इस वजह से इन तीनों पे मैं दोबारा आया हूँ, ठीक है।
Need something?
तो तीनों की लोकेशन मैंने आपको बता दी, तीनों आपको कहाँ कहाँ पर मिलेंगे वो भी मैंने आपको बता दिया। अगर आपको समझ में नहीं आया तो वीडियो को दोबारा से रिपीट पे देखो, आपको समझ में आ जाएगा। तीनों से आपको तीन तीन बार बात करना है, मतलब कि एक मैच में आप तीनों से बात कर सकते हो एक एक बार। तो तीन मैच आपको लगेंगे। अब बाहर चलते हैं। अब सबसे मुश्किल मिशन है सातवां मिशन, जो कि है स्टूमिनल पैक। अब इस वाले पैक को आपको परचेज कैसे करना है, इसे यूज़ कैसे करना है, वो आपको मैं प्रॉपर बताऊंगा। अगर आप ध्यान से देखोगे तभी आपका ये कंप्लीट होगा, नहीं तो कंप्लीट ही नहीं होगा। आप जाके परचेज भी कर लोगे खुद से एंड यूज़ भी कर लोगे, फिर भी आपका काउंट ही नहीं होगा, यहाँ पर लॉक लगा रहेगा। तो इसे कंप्लीट कैसे करना है, चलते हैं मैच के अंदर, फिर बताता हूँ। उसके बाद आठवां नौवां मिशन कैसे कंप्लीट करना है, नौ मिशन कंप्लीट करने के बाद आपको टाइटल मिल जाएगा, तो वो बताता हूँ। सबसे पहले इसे कंप्लीट कर लेते हैं, मैच के अंदर चलते हैं। अब सातवें मिशन को कंप्लीट करने के लिए यहाँ से ध्यान से देखना, क्योंकि यहाँ पर आपको मैं प्रॉपर बताऊंगा करके एंड उसके बाद एग्जिट करके भी दिखाऊंगा कंप्लीट होता है या नहीं। तो आपको इस वाली लोकेशन पे आना है जहाँ पर टाइमर लगा रहता है एंड यहाँ से आप उड़ के आप जा सकते हो मिरर वर्ल्ड में। आप सभी को पता होगा ऐसी दो लोकेशन है, एक पे ए लिखा होता है, एक पे जेड, जो कि मैंने आपको करेक्टर के टाइम पे भी बताया। अब यहाँ पर जब टाइमर खत्म होगा तो यहाँ पर ब्लू ब्लू हो जाएगा, आपको इसके अंदर जाना है। अंदर जाने के बाद क्या करना है वो आपको मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले तो अंदर जाने के बाद आपको एक स्पेशल पावर मिल जाएगी जिससे कि आप किसी को भी मार सकते हो, है ना। तो यहाँ पर आपको पावर्स का यूज़ तो करना ही है, उसके अलावा यहाँ पर आपको ये जो क्रिस्टल मिल रहे हैं ना, इसे कलेक्ट करने हैं। आपको 20 से ज़्यादा क्रिस्टल कलेक्ट करने हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर मैं क्रिस्टल वगैरह कलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पर मैंने 20 से ज़्यादा क्रिस्टल कलेक्ट कर लिए। अब यहाँ पर मुझे मरना है तो मैं मरने के लिए क्या करूँगा, सबसे पहले मुझे किसी ऐसे प्लेयर को ढूंढना पड़ेगा जो यहाँ पर मेरी तरह आया है, या फिर कोई बॉस वगैरह यहाँ पर जो होते हैं उनसे जाके मरना पड़ेगा। तो यहाँ पर जाके मैं मर जाता हूँ फटाफट से इनके हाथों, तभी मैं नीचे जा पाऊँगा एंड जो स्टूमिनल पैक है वो ऑर्डर कर पाऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पर मरते हैं। तो फाइनली मुझे यहाँ पर एक रियल प्लेयर मिल गया, तो इसके यहाँ तो मरते हैं। मरने के बाद नीचे चलते हैं। नीचे जाने के बाद क्या करना है वो आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं नीचे आ चुका हूँ। अब सबसे पहले आपको लैंड करना है एंड वो जो पैक था उसे ऑर्डर कर देना है। तो ऑर्डर करने के बाद क्या करना है वो मेन चीज़ है, क्योंकि ऑर्डर करते ही वो कंप्लीट नहीं होगा, ठीक है। उसे यूज़ भी करना है। यूज़ करने के लिए आपको क्या करना है वो आपको मैं बताता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पर मैं उतरते ऑर्डर करता हूँ एंड ऑर्डर करने के बाद इसे पहन लेना है, ठीक है। पहनने के बाद क्या करना है, देखो यहाँ पर मैंने ऑर्डर किया। अब यहाँ पर मैं देखता हूँ बैग खोल के कि मेरे बैग में आया क्यों नहीं। तो फिर मैं उसके बाद दोबारा से क्रेट ओपन करता हूँ, तब जाके पता चलता है कि वो क्रेट के अंदर ही था। तो क्रेट खोली मैंने, यहाँ पर मिल गया मुझे एंड यहाँ पर मेरे कंधों पे लग गया ये। अब यहाँ पर सबसे पहले मैं गाड़ी उठाता हूँ एंड यहाँ से निकलता हूँ बंदों की तलाश में, क्योंकि इसको पहनने के बाद एक बार आपको किसी ना किसी प्लेयर को मारना है, उससे थोड़ा डैमेज लेना है या फिर उसको डैमेज करना है, ठीक है। तो प्लेयर ढूंढ लेता हूँ मैं जाके। अब मैं बंदों की तलाश में घूम ही रहा था, तभी मुझे यहाँ पर एक बाइक दिखती है। मैं समझ जाता हूँ यहाँ पर कोई ना कोई होगा एंड तभी यहाँ पर मुझे एक बंदा भी दिख जाता है। तो सबसे पहले इसे मारते हैं।
तो इस वाले बंदे को मारने के बाद इसे मैं कंप्लीट करता हूँ। एंड इससे पहले भी मैंने तीन चार मैच में इस मिशन को कंप्लीट करने के लिए वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन की एंड वो कंप्लीट ही नहीं हुआ। फिर जाके मैंने ध्यान से पढ़ा, तब जाके मुझे पता चला कि इसे यूज़ करना है प्रॉपर। तो इस वजह से मैंने सोचा इस वाले मैच को पूरा खेलते हैं जब तक मैं मर नहीं जाता खुद से, एंड उसके बाद देखते हैं कंप्लीट होता है या नहीं। अब यहाँ पर मैं नॉर्मल मैच की तरह इस वाले मैच को खेलने लग गया था, तभी यहाँ पर मैं कूद के ही मर जाता हूँ। एंड मरने के बाद मैं बाहर निकलता हूँ एंड बाहर निकलने के बाद आपको मैं दिखा देता हूँ ये वाला जो मिशन है हमारा वो कंप्लीट हुआ या नहीं। तो सबसे पहले बाहर चलते हैं एंड यहाँ पर देखो ये अपने बंदे को कंधे पे उठा के लेके जा रहा है भाई, क्या सीन है भाई। ये जो नया ऑप्शन इन्होंने दिया है ना भाई, गजब का दिया है। मैंने वैसे तो अभी तक यूज़ नहीं किया, बीटा वर्जन में यूज़ किया था, बट आप में से किसने किसने इस वाले फीचर का पूरा पूरा लाभ उठाया है बताना जरूर। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो सातवां मिशन है वो भी कंप्लीट हो गया। अब आठवां और नौवां मिशन कैसे कंप्लीट होगा वो आपको बताता हूँ। अब जो लास्ट वाले दो मिशन है, काफ़ी सारे बंदे इसमें कंफ्यूज है कि इसे <laughs> कैसे कंप्लीट करें। तो इस पे जाओगे तो यहाँ पर आपको चौदह दिख रहा होगा एंड यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि सर्वर जब प्रोग्रेस कर लेगा फिफ्टी परसेंट तभी ये कंप्लीट होगा, मतलब कि ये आप खुद से कंप्लीट नहीं कर सकते। और जो इसके अगले वाला मिशन है, मतलब कि आखिरी मिशन है, इसमें भी साफ साफ लिखा हुआ है कि सर्वर प्रोग्रेस जब कर लेगा सौ परसेंट तभी ये वाला कंप्लीट होगा। अब ये सर्वर प्रोग्रेस क्या है, तो ये वाला जो मिशन है जो आपको दिख रहा होगा वाओ वाला, यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको सर्वर प्रोग्रेस यहाँ पर दिख रहा होगा चौदह परसेंट हुआ है एंड ये अपने आप कंप्लीट होने वाला मिशन है। मतलब कि जितने भी इस वाले सर्वर पे बंदे खेल रहे हैं इंडिया के सर्वर पे, वो सब जब अपने अपने मिशन कंप्लीट करेंगे तो डेली कुछ ना कुछ परसेंटेज बढ़ेंगे, है ना। तो ये वाला मिशन तो ऑटोमेटिक होने वाला है, तो ये अपने आप हो जाएगा तभी आपको टाइटल मिलेगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको आगे वाले सात मिशन कंप्लीट कर लेने हैं। जैसे कि यहाँ पर सेकंड वाला मिशन छोड़ के बाकी सब मैंने कंप्लीट कर लिया। सेकंड वाला भी मेरा कंप्लीट हो जाएगा, सिर्फ एक बार जाके जेएस से मैंने बात करनी है एंड ये वाला भी मेरा कंप्लीट हो जाएगा। मैंने आपको बता ही दिया कि इससे बात कैसे करनी है, तीनों की लोकेशन मैंने आपको बता दी। अगर आपको वीडियो में कुछ भी कंफ्यूजन हो रही है तो आप मुझे कमेंट कर देना। वैसे तो मैंने प्रॉपर सही तरीके से अपने तरीके से समझाने की कोशिश की है, बाकी अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो कमेंट कर देना, बाकी हम बैठे ही हैं। बाकी आज की वीडियो में इतना ही एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड आज भी काफ़ी सारे इवेंट आए थे जो कि छोटे मोटे इवेंट थे, जिसके बारे में मुझे लगता नहीं है बताना चाहिए। यहाँ पर देखो एक टट्टी सा आपको मिल रहा होगा, पॉपुलैरिटी है एंड साथ में आपको ये सौ बीपी मिल रही है। एंड उसके अलावा यहाँ पर बैग, जो कि मैंने आपको पहले ही बोल दिया था कि लिवरपूल वाला बैग आपको मिलेगा, थोड़े दिन वेट करो। एंड जो चीज़ मैं बोलता हूँ लगभग लगभग सारी आती ही है, नाइन्टी परसेंट चीज़ें जो मैं बताता हूँ आपको वो आती हैं, दस परसेंट कभी कभी ऊपर नीचे हो जाता है, इतना तो चलता है। बाकी ये वाला बैग अगर आपने कलेक्ट नहीं किया तो जाके कलेक्ट कर लेना। एक हज़ार आपको सेनर्जी करनी पड़ेगी, पर्सनल सेनर्जी जो होती है, ये अपने आप हो जाएगा जब आप खेलोगे ना। आप 3 से 4 मैच अगर अच्छे तरीके से खेलोगे तो ये आपको ऑटोमेटिक कंप्लीट हो जाएगा। आपको साथ में एक क्रेट मिल जाएगी क्लासिक की, एंड उसके अलावा कुछ स्क्रैप मिल जाएंगे, एक ही स्क्रैप है, कुछ तो नहीं है। उसके अलावा ये पैराशूट मिल जाएगा जो कि टाइम लिमिटेड है। एंड उसके अलावा अपडेट किया आपने तो अपडेट करने का डेली लॉगिन इवेंट आ रखा है, तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिल रही हैं, साथ में टी शर्ट मिल रही है टाइम लिमिटेड। एंड अगर आपने अपडेट किया तो अपडेट करने के भी आपको 2 क्रेट यहाँ से मिल रही होगी, 2 क्रेट यहाँ से, 1 क्रेट यहाँ से। तो काफ़ी सारी जो डेली के छोटे मोटे मिशन आते हैं वो तो आते ही रहते हैं, वो एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।